हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सभी का Samachar Pulse चैनल पे। देख लेते हैं Economy के सीरीज़ में क्या कुछ इंपॉर्टेंट है। हमने Economy के सीरीज़ स्टार्ट की है डिस्कशन करना और बहुत सारे पॉइंट को हम डिस्कस कर भी चुके हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं BasisRisk के बारे में। What is ये रिस्क जो हम बोलते हैं कि ये BasisRisk है किसी भी ट्रेड में, ये रिस्क होता क्या है? तो बाय डेफिनेशन हम जानेंगे कि ये एक तरह का सिस्टमेटिक रिस्क होता है। अगर देखा जाए तो ये एक तरह का सिस्टमेटिक रिस्क है जो परफेक्ट हेडिंग जब पॉसिबल नहीं हो पाती है ट्रेड में, तब ये BasisRisk का डिस्कशन होता है, वहाँ पे ये यूज़ होता है। तो हमें ये दो तीन चीज़ें समझनी पड़ेगी कि ये परफेक्ट हेडिंग क्या होता है। जब परफेक्ट हेडिंग पॉसिबल नहीं हो पाता है तब BasisRisk सामने आता है। तो परफेक्ट हेडिंग क्या होता है, देखिए समझिए, परफेक्ट हेडिंग बोले या परफेक्ट हेडिंग प्राइस बोले, जैसे मान लीजिए एग्जांपल समझिए, जैसे आप एक कार खरीदते हैं तो कार में आप एक इन्वेस्टमेंट करते हैं, किसी तरह का आप जो है इन्वेस्टमेंट किए कार में, आपने फर्स्ट हैंड कार खरीदा, सेकेंड हैंड कार खरीदा, that doesn't matter, आपने इन्वेस्ट किया एसेट में, कार में। अब इस कार का आपने इंश्योरेंस करवाया, और इंश्योरेंस क्या सोच के करवाया कि ये कार को आगे चल के फ्यूचर में सेफ्टी प्रोवाइड होगा, आपका जो एसेट है वो सुरक्षित रहेगा, तो उस सुरक्षा के लिए भी आपने इन्वेस्ट किया। तो आप जब एसेट पे इन्वेस्ट करते हैं, किस लिए इन्वेस्ट करते हैं? ताकि रिस्क जो है, सिस्टमेटिक जो रिस्क आपको देखने को मिलेगा वो रिस्क रिडक्शन हो सके। तो उस चीज़ को आप बोलते हैं परफेक्ट हेडिंग या हेडिंग प्राइस बोलते हैं। तो जो BasisRisk है वो यहीं से इमर्ज होता है कि जब वेरिएशन देखने को मिलता है, फ्यूचर प्राइस बोलिए, राइट, या हेजिंग प्राइस बोलिए या रिलेटिव प्राइस बोलिए, तो जब इसमें वेरिएशन देखने को मिलता है ऑन the time spot, किसी भी समय पे किसी भी एसेट के लिए, तो उस चीज़ को, उस वेरिएशन को कहा जाता है क्या, आपका बेसिस या फिर रिस्क एसोसिएटेड, या फिर कहा जाता है BasisRisk. समझ गए? तो सिंपली ये जो है रिलेशन है किसके बीच में, कैश प्राइस में, जो वर्तमान समय में जो कैश प्राइस है या जो फ्यूचर प्राइस है, यानी कि जो हेजिंग प्राइस होगा आने वाले समय में, तो इनके बीच का वेरिएशन, राइट, ये आपका BasisRisk होता है। तो बेसिकली ट्रेडिंग मार्केट में यूज़ होता है, एसेट के लिए यूज़ होता है, बट हमने एक कार के एग्जांपल से समझा कि हम किसी भी तरह से अपने एसेट में जो इन्वेस्टमेंट करते हैं ये सोच के कि फ्यूचर में वो हमें कम लॉस दे, कम रिस्क जो है हमारा रिस्क कम हो जाए किस चीज़ का, लॉस का, तो वो जो वेरिएशन देखने को मिलेगा प्राइस में, वर्तमान प्राइस में और फ्यूचर वाले प्राइस में, उस बीच के गैप को आप BasisRisk कहते हैं। ग्राफ से समझिएगा हमेशा, ये कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ग्राफ भी दे देता है और यहाँ पे क्वेश्चन पूछा भी जाता है। जैसे कि इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा गया जिनका पेपर Economy था, राइट, और आरआरबी, सॉरी आरबीआई का जो अ, अ, मतलब डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है I can say, तो उसमें ये चीज़ पूछा गया था कि अ, आप ये बताओ कि जो BasisRisk होता है वो पॉजिटिव हो सकता है या निगेटिव हो सकता है ग्राफ के हेल्प से। तो ये आपको मैं इसलिए डिस्कस कर रही हूँ कि ये हमें समझना है डिटेल से। और यहाँ पे देखिए जो बेसिस है वो क्या हो रहा है, स्पॉट प्राइस, राइट, और आपका जो है आने वाले समय में फ्यूचर प्राइस जो होगा, ये अभी आपका हेजिंग प्राइस किसका है, वर्तमान का हो रहा है, और जो फ्यूचर में आने वाला जो हेजिंग प्राइस होगा किसी भी डेरिवेटिव्स का, किसी भी एसेट्स का, तो इनके बीच का गैप को आप क्या बोल रहे हो, BasisRisk बोल रहे हो या बेसिस जो है, अ, प्राइस बोल रहे हो, या फिर आप क्या बोल रहे हो, रिस्क एसोसिएटेड बोल रहे हो। अब देखो ये डिस्क्रिप्शन समझने की ज़रूरत नहीं है, जो मैंने आपको अभी समझाया एग्जाम्पल के तौर पे ये वही है, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि ये निगेटिव और पॉजिटिव दोनों हो सकता है, ठीक है। रिस्क जो है वो निगेटिव और पॉजिटिव दोनों ही हो सकता है, लॉजिकली भी अगर हम देख के चलेंगे तो हमें समझ में आएगा। अब इसके कुछ टाइप्स हैं, टाइप्स बहुत ईजी हैं, बाय नेम समझ में आ जाएगा, जैसे कि प्राइस BasisRisk. अब जो डिफरेंस हमें समझ में आता है, देखने को मिलता है spot price and relative future price, right. जैसे, अ, कोई वस्तु है जो आपने खरीदी है और टाइम के साथ उसमें जो है उसके प्राइस में चेंज देखने को मिलेगा। फॉर एग्जांपल गोल्ड, गोल्ड में इन्वेस्ट करते हो तो आपको क्या लगता है फ्यूचर में उसका दाम बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो ये जो है प्राइस BasisRisk आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। लोकेशन BasisRisk में कमोडिटीज़ जब मार्केट के अंदर पहुँचती है तो जो डिलीवरी करना होता है आपको डिपेंड करता है डिफरेंट लोकेशन पे आप कहाँ पे भेजोगे, तो दाम की जो है वो लोकेशन के आधार पे भी कभी-कभी क्या होता है वेरिएशन करता है, राइट। अगर आप जैसे ऑनलाइन चीज़ों को जब परचेज करते हो तो आप बाहर से चीज़ों को मंगवाते हो जो है उस एरिया में अवेलेबल नहीं है, उसका दाम जो है बढ़ जाता है। तो इस तरह से जो ट्रेडर है वो क्या प्राइस बढ़ाता है तो क्यों बढ़ाता है, क्योंकि उसको दूर भेजना है तो उसमें उसका लॉस हो सकता है। तो लॉस को मिनिमाइज़ करने के लिए वो क्या करेगा, कुछ प्राइस एडिशन कर देगा। तो दैट इज़ व्हाट, ये उस ट्रेडर का लोकेशन BasisRisk हो गया, राइट। ना उसी तरह से हम देखेंगे कैलेंडर BasisRisk. जैसे मान लीजिए कि कोई शेयर्स है आप खरीदने जा रहे हो, राइट। जैसे मान लो ये कोई शेयर्स है, अब ये शेयर्स जो है वो एक साल का है और चूँकि आप जानते हैं कि शेयर ट्रेडेबल और निगोशिएबल है, तो अब आठ महीना आप इस शेयर को अपने पास रखे थे, बट किसी कारण से आपको किसी अपने फ्रेंड राम को बेचना पड़ जा रहा है। अब ये राम जो है उसको खरीदेगा, पर इसकी जो डेडलाइन है वो कितनी है, बारह महीने की है, या मानिए कि शॉर्ट टर्म का है ये, तो तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर अंदर ही कर देना है, बेच देना है इसको। तो मान लीजिए ये बारह महीने का है, बारह महीने पे ही जो, अ, संस्था है उससे आपको मान के चलो कि दस परसेंट का डिस्काउंट पे आपने खरीदा तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट आपको वहाँ पे प्राप्त होगा, लेकिन बारह महीने के बाद प्राप्त होगा। अब चूँकि जो पर्सन है जिससे आपने खरीदा वही आठ महीना रह चुका है, रख चुका है इसे, तो आपको तो सिर्फ चार महीने के बाद ही पैसा मिलना है। तो अब इस टाइम पे आपको कुछ बहुत ज़्यादा आ, मतलब आपका फ्रेंड आपसे जो ट्रेड करेगा वो ये सोच के करेगा कि अरे छोड़ो अभी ना जितना भी ये पैसा दे रहा है, मान के चलो कि हमने सौ रुपये इसमें इन्वेस्ट किया है, राइट, सौ रुपया इसमें इन्वेस्ट किया तो चूँकि दस परसेंट का डिस्काउंट है यानी कि नाइन्टी रुपीज़ में इस पर्सन ने खरीदा है और एक साल के बाद इसको सौ रुपया मिलना है। अब चूँकि ये आठ महीना ये रख चुका है, अब ये सोचेगा कि चलो अभी हमको चार महीने में अभी अर्जेंट है, तुमको जितना इनकम मिल जाए मिल जाए, तो ये कम दाम में भी इसको बेच देगा। इस पर्सन के लिए फ़ायदा क्या हो जाएगा कि ये खरीदेगा कम में और इसको फिर सही टाइम पे मैंने बहुत कम समय में इसको जो है दस परसेंट का जो फ़ायदा होना है वो उसको मिल जाएगा। तो ये क्या हो रहा है, ये टाइम के आधार पे हो जा रहा है क्योंकि टाइम फिक्स है बारह महीना, राइट। उसी तरह से मान के चलो कुछ और गुड्स आप ले लो जिसमें गारंटी वारंटी दी हुई है। अब चूँकि बहुत कम समय का गारंटी वारंटी उसमें बचा हुआ है, तो अब क्या करेंगे कि जल्दी से वो सामान निकल जाए, है ना। तो ये कैलेंडर BasisRisk हो गया। एग्जाम्पल के लिए आप ऐसे भी देख सकते हो, छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं जिनको शेयर मार्केट समझ में नहीं आता या जिन्होंने इस चीज़ को पढ़ के नहीं रखा उनके लिए। जैसे मान लो आप कोई जो है पेरिसेबल आइटम खरीदते हो जो चौबीस घंटे में ख़राब हो जाती है, आप एक दुकानदार हो, राइट। तो अगर मान लीजिए कि आपने कोई डेयरी प्रोडक्ट डेयरी प्रोडक्ट मान लीजिए नॉट जो है रिप्लेस नहीं हो सकता, आप उसको रिटर्न नहीं कर सकते हो, या तो आप क्या कर रहे हो, आप उस चीज़ को खरीद के रखे हो, वो दो दिन में ख़राब होने वाला है, राइट। अभी तक आपका सामान बिका नहीं है और आज उसका लास्ट डेट है, आज के बाद उसको कोई यूज़ नहीं कर सकता है, तो कोई कस्टमर आएगा तो आप उसको क्या करोगे, वो लेना नहीं चाहेगा तो आप उसको कन्विंस करके भी अपना प्रॉफिट हटा करके भी आप उसको चाहोगे कि बेच दें, ताकि आपको जो है वो पूरा का पूरा जीरो होने से बच जाए, थोड़ा सा आपको फ़ायदा नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, लॉस भी नहीं हो। तो ये कैलेंडर BasisRisk होता है। उसके बाद क्वालिटी BasisRisk जैसे होता है ना कि ये प्रोडक्ट जो है इतने दिनों के बाद ये ख़राब हो जाएगा, तो उस टाइम पे भी यही देखते हैं कि अगर ये ख़राब हो जाएगा, कोई क्रीम है, कोई दवाई है, कोई मेडिसिन है जो नॉट रिप्लेसेबल है, वो रिटर्न नहीं हो सकती है, तो ट्रेडर क्या चाहेंगे, ट्रेडर ये चाहेंगे कि उसका एक्सपायरी डेट होने से पहले उसको बेच दें, अगर कम प्राइस मिले तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया। नाउ हम लोग बात करेंगे सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में। देखो सेल्फ हेल्प ग्रुप बहुत न्यूज़ में है, बहुत चर्चा में है। क्या कुछ इंपॉर्टेंट है सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में? जैसे मैंने, मेरे एक स्टूडेंट ने पूछा कि मैम मेरे से कोई पूछा है कि क्या जो मेल कैंडिडेट कैंडिडेट होते हैं क्या वो सेल्फ हेल्प ग्रुप बना सकते हैं, क्या मेल और फीमेल कैंडिडेट का सेल्फ हेल्प ग्रुप हो सकता है, क्या सिर्फ वुमेन कैंडिडेट का ही सेल्फ ग्रुप हेल्प ग्रुप होता है? तो जो स्वयं सहायता समूह है, आप जब भी सर्च मारोगे आपको फीमेल वुमेन ही दिखाई देगी। तो आज डिटेल से हम लोग जानेंगे कि ये होता क्या है। कोई भी सेल्फ हेल्प ग्रुप बना सकता है क्या? आजकल बहुत सारे जो फीमेल होती है उनके मुँह से ऐसा मुझे सुनने को मिलता है कि अरे कोई नहीं, हम लोग भी एक सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के गवर्नमेंट से फंड ले लेते हैं। तो इज़ दैट पॉसिबल कि कोई भी सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के पैसा ले सकता है? इसको हम लोग डिटेल से देखेंगे। जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होता है वो पुअर लोगों का होता है, जो लोग इकोनॉमिकली डाउन है और जो लोग आपस में जुड़े हैं, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप में है, वो सिमिलर प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, सभी एक दूसरे के प्रॉब्लम को सॉल्व करने की क्षमता रखते हैं मिल करके, तो उस तरह के ग्रुप को सेल्फ हेल्प ग्रुप कहते हैं। इनको प्रमोट किया जाता है ताकि ये कुछ जो है सेविंग कर सकें।
है ना। बैंक से इनको लिंक कराया जाता है। कॉमन फंड होते हैं जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के नाम पे दिए जाते हैं, बैंकों के द्वारा दिए जाते हैं, जो कि लोन के रूप में होते हैं और हर एक मेंबर जो है वो रिस्पॉन्सिबल है उस लोन को भरने के लिए। मान लो इस लोन को भरने में ये पर्सन जो है सक्षम नहीं है तो रेस्ट सभी पर्सन को मिल करके इसका पैसा भरना पड़ेगा। ये सेल्फ हेल्प ग्रुप का लोन का नियम है। ये जो है सोसाइटी एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है। सेल्फ हेल्प ग्रुप रजिस्टर करना पड़ता है, लेकिन रजिस्टर्ड बड़े ग्रुप को करना पड़ता है, छोटे ग्रुप को नहीं करना पड़ता है। अब उसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले समझते हैं कि सेल्फ हेल्प ग्रुप में क्या होता है। देखो एक्चुअली में इसमें लोगों को ना अवेयरनेस प्रदान करने के लिए, हेल्प लोकल लोगों को हेल्प प्रदान करने के लिए, गरीब लोगों को बताना पड़ता है कि क्या इसके बेनिफिट्स हैं। तो उसके लिए एक जो है एमिनेटर, animator का एक जो है पद होता है सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर ही। एक पर्सन जो होता है वो animator होता है या जो फैसिलिटी प्रोवाइड करने वाला होता है, फैसिलिटेटर होता है, वो एक होता है। तो एक पर्सन वो हो गया जिसको आइडिया होता है, जो पढ़ा लिखा होता है, शिक्षित बैकग्राउंड से हो सकता है। अब कौन-कौन से पर्सन जो है वो animator बन सकते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर? तो कोई रिटायर्ड गवर्नमेंट टीचर हो सकते हैं, सरकारी नौकर कोई भी हो सकते हैं, या हेल्थ वर्कर हो सकते हैं जैसे आशा वर्कर वगैरह हो गए, या किसी भी तरह के गवर्नमेंट हॉस्पिटल से संबंधित कोई पर्सन है, या स्टाफ ऑफ डेवलपमेंट एजेंसी, कोई डेवलपमेंट एजेंसी है राज्य सरकार के अंदर कोई डिपार्टमेंट है तो उनके कर्मचारी हो सकते हैं, या फील्ड ऑफिसर हो सकते हैं कॉमर्शियल बैंक के, है ना, चाहे आर आर बीज़ के बैंक, जैसे आप बैंक के बनोगे, बैंक में जब आप काम करोगे आर आर बीज़ वगैरह में होंगे तो आपका ऐसे फील्ड वर्क में यही चीज़ मिलेगा कि जा कर के लोगों को समझाना है कि सेल्फ हेल्प ग्रुप कैसे बनाना है, क्या काम करना है। तो इस तरह का आपको जो है काम करने मिलेगा। एनजीओ के लोग भी हो सकते हैं इसमें। साइड बाय साइड जो नाबार्ड की पहली योजना थी VVV, विकास वॉलेंट्री वाहिनी प्रोग्राम जो नाबार्ड का था, एग्रीकल्चर के तहत एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करने के लिए ये योजना बहुत पहले लाई गई थी। तो उनके भी अगर सदस्य हैं आप तो आप भी क्या कर सकते हैं, animator बन सकते हैं। और ये जो animator होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर वो पर्सन चाहे तो अकेले ग्रुप बना सकता है क्या? अब हमको सब कुछ आता तो हम बना सकते हैं? आंसर होगा नहीं, एक ही पर्सन सारा काम नहीं कर सकता, इसमें लोग चाहिए। अब देखो आपके क्वेश्चन का आंसर, मैं जो आप, आपने क्वेश्चन किया था उसका आंसर भी यही है, ही और सी दोनों ही टर्म यूज़ हो रहा है। तो दोनों ही लोग यानी कोई मेल हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप बना सकते हैं, लेकिन कंडीशन है, वो कंडीशन क्या है उसे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले समझिए कि सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाने के लिए आपको प्रॉपर ट्रेनिंग गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है, सारे मटेरियल का आपको ज्ञान होना चाहिए। अगर आप किसी एनजीओ की वॉलंटियरी एजेंसी से, मतलब आप वॉलंटियर भी हैं, एजेंसी से जुड़े हुए हैं, तो भी आप जो है animator का काम कर सकते हैं, या स्टेट गवर्नमेंट या बैंक के डिपार्टमेंट से हैं तो डेफिनेटली, जैसे कि मैंने डिस्कस किया। अब सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर कितनी साइज होनी चाहिए? तो देखो 10 से 20 की साइज़ होती है।
मैक्सिमम भी हो सकती है, बट मैक्सिमम अगर है तो उनको वही सोसाइटी एक्ट के तहत रजिस्टर होना पड़ता है। और अगर छोटे ग्रुप के हैं तो बैंक के जो स्टाफ आते हैं या जो एनजीओ वाले हो गए या गवर्नमेंट के जो स्टेट गवर्नमेंट के डिपार्ट डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के जो लोग हैं वो रिकग्नाइज़ कर लेते हैं अपने स्वयं के पावर का यूज़ करके, राइट। और ऑफिशियली जो इनका नेम होता है, डेटा होता है, जो बैंक का डिटेल्स होता है, उसको लेकर के छोटे से ग्रुप का संगठन कर दिया जाता है तैयार। अब ये क्या करते हैं बेसिकली, ऐसा नहीं हो सकता है कि एक परिवार के दस सदस्य मिलकर सेल्फ हेल्प ग्रुप बना लिए, नहीं, एक परिवार से एक ही पर्सन हो सकता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप में मेल और फीमेल दोनों हो सकते हैं पर मिक्स नहीं हो सकते। मतलब या तो जो ग्रुप होगा या तो पूरा फीमेल का ग्रुप होगा, या तो जो ग्रुप होगा पूरा का पूरा मेल का ग्रुप होगा। मेल और फीमेल दोनों मिल करके इस जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप के अंदर नहीं आते, यही नॉर्म्स है। तो आपको ये पॉइंट ध्यान में रखना है जो कि बहुत ही पिक्लियर इन्फॉर्मेशन है, पॉइंट टू बी नोटेड। और एक बात याद रखना है कि आप जो भी सेल्फ हेल्प ग्रुप में आएंगे सबका जो सोशल बैकग्राउंड होगा, फाइनेंशियल बैकग्राउंड होगा, वो सेम होना चाहिए, राइट। ऐसा नहीं है कि अप एंड डाउन बैकग्राउंड से आ रहे हैं तो फिर आप मिक्स एंड मैच करके बना सकते हैं, नहीं, ऐसा नहीं होगा। फंक्शंस क्या होगा, तो वही जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होंगे वो आपस में कॉमन फैक्टर जो इनका है वो उसके आधार पे तय किया जाएगा। जैसे कि उनका घर कैसा है, पुअर है तो घर कैसा है, राइट, घर मतलब घर का ओनर कौन है, हाउस होल्डर कौन है, ठीक है, उनकी Daily की नेसेसिटी पूरी होती है कि नहीं होती है, मनी लेंडर के थ्रू वो डिपेंड करते हैं क्या कर्ज पे ही जीते हैं, या फिर या फिर उनकी जो दो सौ पचास रुपये से अधिक की इनकम नहीं हो पाती, पर कैपिटा इनकम जो है महीने की, महीने की पर कैपिटा इनकम, ध्यान समझना, इसको समझना, यानी कि फैमिली के पूरे सदस्यों की आय और फैमिली के कुल सदस्यों की संख्या, है ना, टोटल इनकम और जो टोटल जो नंबर ऑफ लोग हैं एक फैमिली के अंदर एक महीने में, अगर वो दो सौ पचास रुपये से अधिक है तो वो नहीं बना सकते हैं, तो इससे कम वाले होने चाहिए, दो सौ पचास या दो सौ पचास रुपये से कम होना चाहिए। और उनके पास जो है टू पॉइंट फाइव हेक्टर से अधिक की, माने टू पॉइंट फाइव एकड़ की ज़मीन नहीं होनी चाहिए। तो इस तरीके सभी लोग मिलकर के जो है कच्चा हाउस होना चाहिए उनका, ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं हो, बहुत लिटरे बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे एडल्ट उनके घर में नहीं हो, तो इस तरह का कंडीशन होता है सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाने के लिए। सेल्फ हेल्प ग्रुप की मीटिंग होती है, कॉमनली इनकी मीटिंग होती है मंथ में, वीकली मीटिंग होती है, चूँकि सोशल बैकग्राउंड ऐसा होता है तो जो है मीटिंग रोज़ की रहेगी तो वो काम क्या करेंगे और फिर वो कैसे अपने आप को आगे सर्वाइव करेंगे। जब मीटिंग होती है तो कंपलसरी होता है अटेंडेंस, और जितने भी चीज़ें होती हैं मीटिंग में उसको मॉनिटर किया जाता है, लिखा जाता है, जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन किया जाता है, सभी के पास पासबुक होता है, खाता जिसको बोल सकते हैं, और इसमें सभी का सभी जितने भी लोग हैं, राइट, उनका उनका भी पासबुक और घर के अंदर जितने भी लोग हैं जॉब कर रहे हैं, क्वालिफाइड हैं, ये सब सारा का सारा जो डेटा है वो उनके पास होता है। और यहाँ पे हम देखेंगे जो लोन दिया जाता है, राइट, वो लोन रजिस्टर होता है और उसके बाद मॉनिटरिंग भी होती है, उसकी स्क्रूटनी की जाती है कि किस तरीके से कौन सा मेंबर इंडिविजुअल तौर पे स्क्रूटनी होती है, कौन सा मेंबर कैसा परफॉर्मेंस कर रहा है, कौन कितना लोन भर रहा है, कौन नहीं भर पा रहा है, तो अगर कोई नहीं भर पा रहा है तो उसके लिए कितने लोग इनिशिएटिव ले रहे हैं, इन सभी चीज़ों को भी देखा जाता है, तभी उसके आधार पे उस सेल्फ हेल्प ग्रुप को आगे पैसा मिलता है। जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है उनका ना एक टैगलाइन है, वो आपको याद रखना है, सेविंग फर्स्ट क्रेडिट लेटर। ये पूछा गया है परीक्षा में, ठीक है, कि सेल्फ हेल्प ग्रुप का जो टैगलाइन है वो क्या है। तो ये इनका मोटो है, हर जो भी सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं उनका मोटो यही होता है, saving first credit later, right. तो सेविंग करने के लिए इनको सिखाया जाता है। और इस जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं इनका फंक्शन बेसिकली वही है कि इंटरनल लेंडिंग क्या हुई, आपस में जो लेन देन हो रहा है, बैंक से जो लोन आया है उसको आप कैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, इंटरनल लेंडिंग को देखते हैं, प्रॉब्लम को डिस्कशन करते हैं और बैंक से कैसे और आगे फर्दर लोन लेना है, बिजनेस अच्छा करना है, इस पर चर्चा होती है। एक बात आपको याद ध्यान में रखना, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि animator VVV वाले बन सकते हैं। VVV विकास वॉलंटियर वाहिनी प्रोग्राम जो है वो एक फार्मर क्लब प्रोग्राम चलाया गया था नाबार्ड के द्वारा 1982 में। अब इतना हमने क्यों डिस्कस किया, उसके पीछे क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया था कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है वो किसका इनिशिएटिव है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है, राइट। फिर पूछा गया था कि जो सेल्फ हेल्प, इसके जो दूसरे पॉइंट थे क्वेश्चन का वो देखें तो सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है उसके जितने भी मेंबर होते हैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हैं लोन पे करने का इंडिविजुअल मेंबर का, जैसे कि मैंने डिस्कस किया। फिर बोला गया कि जो आरआरबीज़ होते हैं या शेड्यूल कमर्शियल बैंक होते हैं वो सेल्फ हेल्प ग्रुप को सपोर्ट करते हैं। आपको क्या लगता है, इतना डिस्कशन के बाद आपको समझ में आ गया कि स्टेट बैंक का इनिशिएटिव नहीं है। और ये जो पॉइंट है, point number two, self help group जो है सभी मेंबर जो है रिस्पॉन्सिबल है इंडिविजुअल मेंबर का लोन भरने के लिए, तो बिल्कुल सही बात है। जैसे कि हमने डिस्कस किया कि इसमें इसको कौन जो है हेल्प कर सकता है, कौन-कौन हेल्प कर सकता है, तो हमने डिस्कस किया था कि जो बैंक है, स्टेट बैंक्स, डिफरेंट जो स्टेट की डेवलपमेंट एजेंसी है या जो अदर बैंक्स है, शेड्यूल कमर्शियल बैंक है, वो इसमें हेल्प करेंगी, राइट, सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाने में। तो इनिशिएटिव ये नाबार्ड का था, 1991 1992 में ये स्टार्ट किया गया था, जो कि आज के डेट में आप समझ रहे हो 1.2 करोड़ से अधिक हमारे यहाँ सेल्फ हेल्प ग्रुप काम कर रही है, जिसके बारे में बार-बार डिस्कशन हो रहा है। तो this is all about the आज का news. Thank you, thanks for watching.